नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा दोस्तों जो हर दर्द के लिए एक रामबाण दवा है। चाहे आपको कमर के दर्द की समस्या हो, घुटनों में दर्द की समस्या हो, जोड़ों में दर्द की समस्या हो, कलाई के दर्द, हाथ दर्द, बाजू का दर्द, यानी आपके शरीर का कोई भी दर्द हो, हर दर्द को चाट जाने वाला नुस्खा है ये। दोस्तों, मरते दम तक आपको पथरी, मोटापा, शुगर, कोलेस्ट्रॉल, heart attack यानी दिल की बीमारियों का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। ऐसा चमत्कारी नुस्खा है। और दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने में भी आपको महज पांच मिनट लगेंगे और इसके लिए जो जरूरी सामग्री चाहिए वह भी दोस्तों आपको अपने घर पर ही मिल जाएगा, यानी आपको कहीं बाहर से लाने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए जो पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों tejpatta. दोस्तों, तेज पत्ते में tannin, flavonoid, alkaloid, eugenol, linalool ऐसे गुण मौजूद हैं जो आपके शरीर की बीमारियों के लिए एक रामबाण दवा है और आपकी सभी बीमारियों के काल की तरह काम करता है। दोस्तों, डायबिटीज और कोलेस्ट्रॉल के मरीजों पर अभी कुछ दिन पहले ही तेज पत्ते का एक प्रयोग किया गया। तीस दिन तक डायबिटीज और कोलेस्ट्रॉल के मरीजों को तेज पत्ते का सेवन कराया गया और ये जो परिणाम मिले दोस्तों वो बहुत अधिक चमत्कारी थे, क्योंकि इनके जो डायबिटीज और कोलेस्ट्रॉल के मरीज थे उनके सीरम ग्लूकोज में इक्कीस से छब्बीस परसेंट तक की कमी देखी गई। साथ ही उनके कोलेस्ट्रॉल लेवल में भी सुधार देखा गया। उनका जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल था वो बढ़ गया, बैड कोलेस्ट्रॉल था वो कम हो गया। और दोस्तों, जब आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होती तब आप दिल की बीमारियों, heart attack और heart blockage जैसी बीमारियों से बचे रहते हैं। दोस्तों, तेज पत्ते का प्रयोग करके या इस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपने श्वसन तंत्र, asthma जैसी सांस से जुड़ी बीमारियों का भी इलाज कर सकते हैं। आपकी छाती में चाहे कितना भी पुराना कफ जमा हो, आप उसको भी बाहर निकाल सकते हैं। उसके लिए भी ये एक रामबाण दवा है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं। इसे सूजन कम करने के लिए मददगार माना जाता है और इससे आपकी छाती में जमा बलगम बाहर निकलेगा। जुकाम और खांसी के लिए तो ये पहली ही खुराक से असर करेगा। दोस्तों, इसके अंदर सूजन और दर्द को कम करने वाले गुण भी होते हैं। एक अध्ययन के अनुसार इसकी पत्तियों में सी ओ एक्स टू नामक एंजाइम की गतिविधि को रोकने का काम करते हैं इसकी पत्तियां। इस एंजाइम के कारण शरीर में सूजन बढ़ सकती है। इसके अलावा इस पत्ते में मौजूद सिनोल भी सूजन से लड़ने और दर्द को कम करने का काम करता है। दोस्तों, यदि आपको फंगल इन्फेक्शन की समस्या है तब भी आप tejpatta और आज के इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर एंटी फंगल गुण है जो आपको फंगल इन्फेक्शन से बचाने का काम करते हैं। यदि आपको वजन कम करना चाहते हैं, आपके पेट पर अतिरिक्त चर्बी है और आप ढेरों नुस्खों को आजमा आजमा कर थक चुके हैं। तो दोस्तों प्लीज मेरी आपसे एक विनती है कि आप इस नुस्खे को जरूर आजमाइए और रिजल्ट भी आप हमें जरूर बताइए, क्योंकि ये नुस्खा आपकी पेट की चर्बी को चाट जाएगा और आपको बिल्कुल स्लिम और फिट बना देगा। यदि आपको किडनी से जुड़ी समस्या है, किडनी और पेशाब की नली में मौजूद पथरी के इलाज के लिए भी आप इस पत्ते या इस पत्ते से बने इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं और आपकी यह समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी, क्योंकि इसमें लोरिक एसिड पाया जाता है जो किडनी की समस्याओं से आपको राहत दिलाता है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि कोलेस्ट्रॉल और दिल के लिए तो एक कारगर दवा की तरह काम करता है, आपकी इन समस्याओं को बिल्कुल दूर करता है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। दोस्तों त्वचा के लिए भी ये कारगर दवा है, आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आने देता, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाता है, एंटी एजिंग की तरह काम करता है दोस्तों, और आपके बालों को भी पोषण देता है। यदि आप इस नुस्खे का कुछ दिन सेवन करेंगे तो आपके बालों की जड़ें मजबूत होंगी दोस्तों, आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा। और दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि इस नुस्खे में जो सामग्री प्रयोग है वो बहुत अधिक चमत्कारी है। तो चलिए आपको बताते हैं कि इस नुस्खे में आपने क्या-क्या सामग्री लेनी है। पहला तो लेना है दोस्तों tejpatta, और तेज पत्ते लेने हैं आपने पांच, पांच से छह आप ले सकते हैं। दूसरा है लौंग, लौंग भी आपने दोस्तों पांच से छह लेनी है। और दोस्तों लौंग के गुण भी बहुत अधिक चमत्कारी हैं हमारे शरीर को निरोगी बनाने के लिए, इम्यून पावर को बढ़ाने के लिए, कोल्ड कफ का इलाज करने के लिए। तीसरी इसमें जो सामग्री है वह है दोस्तों अदरक। और दोस्तों अदरक का प्रयोग आप अपने शरीर के दर्द को चाटने वाली औषधि के रूप में कर सकते हैं, क्योंकि अदरक का प्रयोग करके आप हर तरह के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। आपने इसके लिए तीन सामग्री चाहिए और आपने अदरक का भी एक टुकड़ा ले लेना है, जैसे कि ये हमने लिया। आपने इस अदरक को छीलकर धोकर साफ कर लेना है और टुकड़ों में काट लेना है, जैसे कि ये मैंने काट। अब आपने इसमें ये मैंने पांच से छह लौंग इसमें डाल दी और पांच से छह आपने तेज पत्ते साफ करके उनको तोड़कर डाल लेना है, जैसे कि मैंने डाल दिया। अब आपने इस जो तीनों सामग्री को डेढ़ गिलास पानी लेकर किसी बर्तन में उसमें डाल देनी है और आग पर उबलने के लिए रख देनी है, जैसे कि ये मैंने रख दी। अब दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक ये आपने डेढ़ गिलास पानी लिया था और उबल उबल कर आधा न रह जाए। और जब दोस्तों यह उबल उबल कर आधा रह गया तो दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है। अब आपने इसको छान कर इसका सेवन करना है, इस अर्क का सेवन करना है दोस्तों। आपने आप इसमें स्वाद के लिए अपने शहद मिला सकते हैं, लेकिन यदि आपको डायबिटीज है तब आप शहद का प्रयोग ना करें। और इस एक बात का ध्यान रखें दोस्तों, ये जो मटेरियल था ना अदरक, tejpatta और लौंग का, आपने इस मिश्रण को भी चबा चबा कर खाना है और ये काम आपने सुबह खाली पेट करना है। यदि आप पानी पानी पिएंगे तो उससे भी आपको फायदा मिलेगा, पर यदि आप इस चीज को भी साथ में खाएंगे तो आपको चमत्कारी रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों, और आपकी यह बीमारियां बिल्कुल दूर हो जाएंगी। आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी, आपका शरीर निरोगी बन जाएगा और मरते दम तक आप बीमारियों से बचे रहेंगे। लाखों बीमारियों की दवा है दोस्तों ये, तीन सौ बीमारियां आपकी इससे दूर रहेंगी, वो तो आपके आसपास भी नहीं आएंगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।